किसी ने बड़े कमाल की बात करिये कि हौसले के तरकश में वो कोशिश का तीर जिन्दा रखो हार जाओ चाहे जिन्दगी में सब कुछ मगर फिर से जीतने की उमीद जिन्दा रखो हाई गाईस मैं हूर जेकारतिक एक छोटी सी कहानी ये कहानी आपको सिखाएगी कि किसी भी काम में चाहे वो बढ़ाई हो करियर हो गोल हो टागेट हो किसी भी काम में आप अपना कॉंसेंट्रेशन किस तरीके से बढ़ा सकते हैं ये कहानी एक फकीर बाबा किये जिनके बारे में कहा जाता था कि वो किसी भी बात को बड़ी इंटरस्टिंग तरीके से इनुवेटिव तरीके से क्रेटिव तरीके समझाते थे और जिसको समझाते थे उसको बात हमेशा हमेशा के लिए याद हो जाती थी उनके बारे में बात देरे देरे पॉपिलर होने लगी वो पॉपिलर होने लगे उनकी खियाती बढ़ने लगी और ये बात बढ़ते बढ़ते उस राजी के राजा तक पहुंची तो राजा बुला कि इतने महान बाबा हैं जिनके बारे में इतने सारे लोग कह रहे हैं तो क्यों न जाकर कि उनसे मुलाकात की जाए उसने पने महामंत्री को बुला कि सारी सिना को तयार कर दो ढोल नगाडों के साथ में शानदार तरीके समझाएंगे बाबाजी का सम्मान करेंगे और थोड़ा सा ग्यान उन्से लेकर के वापस आएंगे मामंतरी निका ठीक है आप जो करेंगे हो जाएगा एक दिन डिसाइड किया गया उस दिन सारी सेना के साथ में लाब बश्कर के साथ में राजा साथ निकल गए और पहुंचे उन फकीर बाबा के आश्रम के बाहर वहां जाकर के देखते हैं कि उस दर्वाजे से ही वो फकीर बाबा देख रहे थे वो अपने बगीचे में गड़ा खोद रहे थे लेकिन मा ऐसा कुछ नहीं हुआ, सैनिक गए जाकर के बुले कि राजा साथ आपसे मिलने के लिए आए, लेकिन बाबाजी के कानों में कोई इसर ही नहीं पड़ा, जू ही नहीं रहेगी, मतलब उन्होंने ध्यान ही नहीं दिया, सैनिक वापस आया, आकर के बताया, मंत्री को वो तो ज्यानी नहीं दे रहे, मंत्री नहीं करके राजा को बताया, राजा को बड़ा बुरा लगा, राजा को लगा कि मेरा अपमान हो गया है, मतलब मेरी सेना के सामने बाबा मेरा अपमान कर रहा है, मैं या घ्यान लेने के लिए आया था, मुझे अपमान मिल रहा है, र उसे लग रहा थे कि बाबा फकीर वकीर नहीं है, पागल आदमी नहीं है, कुछ देर के बाद में डोल नगाडे भी शांत हो गए, और थोड़ी देर के बाद में बाबाजी अपना काम खत्म करके खुद से आ गए, राजा से मिलने के लिए और आपकर के नमशकार के आप बोल कौन सा काम बड़ा है, कौन सा काम छोटा है, यह तो उपर वाला जाने, मैं तो हर काम को बहुत बड़ा मानता हूँ, बहुत महत्पून मानता हूँ, और रही बात ग्यान की, तो वो मैं तुम्हें पहले ही दे चुका हूँ, तो अब राजा के मन में एक जिग्यासा जागी कि ये ग्यान कहां दिया, अभी तो बात ही नहीं हुए, अब तो हमारी बात शुरू हुई है, और बाबा जी किरें कि ग्यान पहली दे चुका हूँ, तो इन्हों किस तरीके से मुझे ग्यान दिया, वो जानने के लिए उस राजा के मन में बहुत सारे सवाल उठने लगी, तो फकीर बाबा ने जो जवाब दिया, उध्यान से सुनेगा, फकीर बाबा ने का, कि बेटा जब मैं गड़्धा खोद रहा था, ऐसा तुम्हें लग रहा था कि मैं गड़्धा खोद रहा था, लेकिन ऐसा नहीं था, मैं गड़्धा नहीं खोद रहा था, बलकि गड़्धा खोदने की जो क्रिया है वो बन चुका था मैं वहाँ पर काम करने वाला नहीं था वो खुद में जो क्रिया थी अपने आप होती चली जा रही थी मैं इतना तल्लीन हो चुका था कि मुझे तुमारे किसी भी सैनिक की आवाज नहीं है किसी ढोलनगाड़े की आवाज नहीं बस अपना काम किये जा रहा था वो गड़ा अपने आप खुटता चला जा रहा था वो अपने आप काम किये करता जा रहा था और जब तो काम पुरा नहीं हो मुझे पता ही नहीं चला आप काम करने वाले तो होते हो लेकिन वो क्रिया नहीं हो रही होती है आपका कॉंसेंट्रेशन वहाँ पर नहीं होता है जो भी आप टागेट बना रहे हैं जो भी आप करना चाहरे हैं पूरे मन के साथ कीजिए, पैशन के साथ कीजिए वो चीज आपके पास अपने आप चलियाएगी और रही बात उस काम को करने की तो बस काम करने से पहले सोचेगा कि क्या आपको उस काम में मजा रहा या नहीं आ रहा अरजे कार्तिक आपसे बस यह करेगा कि अपने पसंद का काम कीजिए अपने पसंद से टागेट बनाई और फिर उसे अचीव करने के लिए पूरे पैशन के साथ में लग जाएए वही कॉंसेंट्रेशन लेकर के आईए जो फकीर बाबा उस गड़े को खोदने में लेकर के आए थे आप काम करने वाले ने रहेंगे आप क्रिया बन जाएंगे अरजिकारती एक बार फिर से कहेगा कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा याद रखिए हर सोमवार सुबह साड़े नौ बजे मेरे फेस्बूक पेज योट्यूब चैनल पर देखिए एक नहीं काहने